नमस्कार, NewsClick में आपका स्वागत है और आप देख रहे हैं हम लोगों की खास कार्यक्रम इतिहास के पन्ने मेरी नजर से। अभी पिछले सप्ताह की बात है, supreme court ने लखनऊ स्थित स्पेशल कोर्ट जो बाबरी मस्जिद डेमोलिशन केस की सुनवाई कर रहा है उसको एक फ्रेश डेडलाइन इशू किया तीन महीने का, अगस्त थर्टी फर्स्ट तक अपना जजमेंट सुनाने का। ये कोई पहली बार नहीं है कि इस कोर्ट को एक फ्रेश डेडलाइन दिया जा रहा है, क्योंकि पुराना जो है लैप्स कर गया। सबसे पहली बार अप्रैल दो हज़ार सत्रह में सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दिया था। ये आदेश दिया था कि डेली बेसिस पे डेमोलिशन केस की सुनवाई की जाए और दो साल के अंदर जजमेंट को सुनाया जाए। जुलाई दो हज़ार उन्नीस में जब जजमेंट नहीं आया, तीन महीने लैप्स होने के बाद, तब सुप्रीम कोर्ट ने दोबारा इस बात की सुनवाई की और नौ महीने का वक्त बढ़ा दिया। अप्रैल दो हज़ार बीस में फिर से टाइम एक्सपायर कर गया, जजमेंट नहीं आया। तो अभी पिछले दिनों सुप्रीम कोर्ट ने फाइनली कहा है कि अब आपके पास सिर्फ तीन महीने का वक्त है, आपको अप्रैल थर्टी फर्स्ट तक हर हालत में सारी सुनवाई खत्म करके अपना जजमेंट सुनाना है। सुप्रीम कोर्ट ने स्पेशल जज को यह भी कहा कि अगर आपको वीडियो कॉन्फ्रेंस करने की जरूरत होती है तो वो भी करिए। अभी लखनऊ से खबर आ रही है कि शायद हियरिंग अगस्त थर्टी फर्स्ट तक नहीं हो सकेगी और जजमेंट नहीं डिलीवर हो सकेगा। ये कहा जा रहा है कि अभी बहुत विटनेसेस के डिपोजिशंस बाकी हैं, उसके बाद जज को उसके बारे में अध्ययन करना पड़ेगा और तभी तो जाके जजमेंट आएगा। एक और सिलसिला है कि जो स्पेशल जज हैं, जिनका नाम सुरेंद्र कुमार यादव है, वो रिटायर कर चुके हैं, मगर सुप्रीम कोर्ट के आदेश के अनुसार उत्तर प्रदेश सरकार ने उनकी नौकरी तब तक एक्सटेंड करके रखी है जब तक वो अयोध्या का वर्डिक्ट नहीं सुना देते। अयोध्या का वर्डिक्ट मतलब बाबरी मस्जिद डेमोलिशन केस का, इसको हमको जो टाइटल सूट सुप्रीम कोर्ट ने नवंबर दो हज़ार उन्नीस में डिलीवर कर दिया था उससे हमको नहीं कंफ्यूज करना है। ऐसे अयोध्या हो या बाबरी मस्जिद डेमोलिशन का केस हो, इसमें डिलेज और एक्सटेंशंस कोई नई बात नहीं है।
मेन टाइटल सूट की ही देखिए, जब नवंबर दो हज़ार उन्नीस में सुप्रीम कोर्ट ने अपना वर्डिक्ट सुनाया था, सुप्रीम कोर्ट के पास ये केस जाने के बाद नौ साल का वक्त लग गया। अगर हम मनमोहन सिंह लिबरहान कमीशन की बात करें तब तो सारे रिकॉर्ड ही टूट जाते हैं। सोलह दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को इसकी स्थापना हुई थी इन्वेस्टिगेट करने के लिए कि डेमोलिशन के पीछे किसका और क्यों हाथ था। तीन महीने का वक्त था जज के पास अपना रिपोर्ट सरकार को सबमिट करने का। फाइनली अड़तालीस अड़तालीस एक्सटेंशंस इस कमीशन को मिले और जून दो हज़ार नौ में जाकर तब जाकर रिपोर्ट सरकार को सबमिट की गई। लेकिन बात यह उठती है कि अगर हम अयोध्या में जो टाइटल सूट था वो खत्म हो गया है और अयोध्या में राम मंदिर का निर्माण का काम शुरू भी हो गया है, लॉकडाउन के पीरियड में अगर उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री देर रात बहुत स्टेल्थली लॉकडाउन के प्रोविजंस को वायलेट करते हुए जाकर रामलाला की मूर्ति को पुराने वाले टेम्पररी स्ट्रक्चर से एक और नए टेम्पररी स्ट्रक्चर में शिफ्ट कर चुके हैं, अगर इतना सब कुछ हो चुका है तो हम ये जो डेमोलिशन केस है इसके बारे में क्यों चर्चा कर रहे हैं, इसका क्या रेलेवेंस है हिंदुस्तान में आज की तारीख। इतिहास में तीन ऐसी घटनाएं हुई हैं जिससे बाबरी मस्जिद का चरित्र पूरी तरह से बदल गया। पहली जो घटना या घटना की जो सीरीज जो हुई थी ये अठारह सौ पचपन छप्पन से शुरू होकर उसके कुछ साल तक चलता रहा। इस पीरियड में जो लोकल बैरागी हिंदू साधु थे उनके नेतृत्व में बाबरी मस्जिद पर सबसे पहली बार असॉल्ट या चढ़ावा हुआ, कुछ तोड़फोड़ हुई, गुंबद पर हनुमान पटाखा फहराया गया और बाबरी मस्जिद के सामने की जो जमीन थी उस पर राम चबूतरा का निर्माण हुआ। अंग्रेज सरकार ने उस पूरे प्रोसेस को रिवर्स नहीं कर कर बल्कि बाबरी मस्जिद और राम चबूतरा के बीच में एक लोहे की रेलिंग उसको इरेक्ट कर दिया और एक तरह से दीवार खड़ी कर दी दोनों के कॉन्टेस्टेड श्राइन के ऊपर, जो पहली बार कॉन्टेस्टेड हुआ। मुसलमानों के लिए एक काम और किया गया कि उत्तर की दिशा से एक साइड गेट बना दिया गया छोटा सा, जिससे वो लोग नमाज अदा करने आ सकते थे।
बाबरी मस्जिद के इतिहास में दूसरा जो चैप्टर हुआ उसके कैरेक्टर को बदलने का, वो दिसंबर उन्नीस सौ उनचास में हिंदू महासभा के नेतृत्व में और लोकल मास पार्टिसिपेशन के साथ हुआ। कई महीनों तक प्रोग्राम और कार्यक्रम चले और फाइनली जाके दिसंबर बाईस तेईस की रात को चोरी छिपे रामलला की मूर्ति को बाबरी मस्जिद के सेंट्रल डोम के नीचे जाके उसको स्थापित कर दिया। तब तक हिंदुस्तान आजाद हो चुका था, लेकिन आजाद हिंदुस्तान की सरकार ने उस प्रोसेस को रिवर्स नहीं किया, बल्कि बाबरी मस्जिद को डी फैक्टो मंदिर बनाने के प्रोसेस में कोलैबोरेट किया। पूजा अर्चना भी अलाउ हो गई। नवंबर दो हज़ार उन्नीस के अपने फैसले में सुप्रीम कोर्ट ने दिसंबर उन्नीस सौ उनचास की घटनाओं को बाबरी मस्जिद का डेसिक्रेशन कहा था। बाबरी मस्जिद के इतिहास में तीसरा या थर्ड इंसिडेंट ने तो मस्जिद को ही अतीत में धकेल दिया। कई महीनों के तैयारी और आठ साल के लगातार पॉलिटिकल कैंपेन के बाद फाइनल असॉल्ट बाबरी मस्जिद पर दिसंबर छह उन्नीस सौ बानवे को किया गया था। विश्व हिंदू परिषद और संघ परिवार के प्रमुख नेता इस पूरे कार्यक्रम में इन्वॉल्व थे। इनमें भारतीय जनता पार्टी के भी टॉप के लीडर्स वहां साइट पे मौजूद थे। शायद ही कोई ऐसा प्रमुख नेता रहा होगा जो उस समय बाबरी मस्जिद के पास नहीं मौजूद रहा हो। दिसंबर छह उन्नीस सौ बानवे में जो घटना हुई थी उसको सुप्रीम कोर्ट ने अपने नवंबर दो हज़ार उन्नीस के वर्डिक्ट में egregious violation of rule of law कहा था, यानी कानून व्यवस्था का घंघोर उल्लंघन हुआ था उनके हिसाब से। सुप्रीम कोर्ट का पूरा वाक्य मैं पढ़ के सुनाता हूं। The destruction of the mosque took place in breach of the order of status quo and an assurance to this court. The destruction of the mosque and the obliteration of the Islamic structure was an egregious violation of the rule of law. चूंकि ये egregious violation of the rule of law था, तो जरूर से किसी ना किसी ने इसको ऑर्गेनाइज किया होगा। सवाल ये उठता है कि अभी तक किसी को गिल्टी क्यों नहीं करार दिया गया है। हम सब जानते हैं, तब भी जानते थे कि संघ परिवार इस पूरे प्रकरण में इन्वॉल्व था, लेकिन उनमें कुछ तो ऐसे लोग होंगे जो किसी ना किसी तरह से इस पूरे चीज के प्लानिंग के पीछे रहे होंगे, जिनको एक क्लियर आइडिया रहा होगा कि फाइनली उस दिन क्या होगा। आखिरकार साढ़े चार सौ साल पुराना एक रिलीजियस श्राइन को दो चार लोग तो हाथ से नहीं तोड़ सकते, कुछ औजारों की तो जरूरत हुई होगी। दो एफ I R demolition के बाद दो एफ I R उस दिन फाइल हुए थे। एफ I R number Ayodhya में ही फाइल हुए थे। Ayodhya F I R number one ninety seven and one ninety eight. जो एक सौ सत्तानवे F number F I R था वो हजारों अज्ञात कार सेवकों के अगेंस्ट था। जो दूसरा था वो सिर्फ कुछ चुनिंदा नेताओं के खिलाफ। एक सौ सत्तानवे में उनके खिलाफ बहुत सारे चार्जेस लगाए गए थे। चोरी, डकैती, किसी धार्मिक स्थल पर आघात पहुंचाना, दो कम्युनिटीज, रिलीजियस कम्युनिटीज के बीच में एनमिटी फैलाना वगैरह वगैरह। जो आठ नेता जिनके खिलाफ F I R number एक सौ अट्ठानवे दर्ज किया गया था, उनमें वो आठ नेता थे लाल कृष्ण आडवाणी, उस समय के विश्व हिंदू परिषद के प्रेसिडेंट ashoke singhal, मुरली manohar joshi, गिरिराज किशोर जो भी VHP से भी से जुड़े हुए थे, उसके अलावा uma bharti, विष्णु हरि डालमिया, विनय कटियार और साध्वी रितंबरा। ये सारे के सारे संघ परिवार के टॉप मोस्ट शीर्ष के स्तंभ के नेता थे। विश्व हिंदू परिषद, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ और भारतीय जनता पार्टी के जिन टॉप आठ नेताओं के खिलाफ F I R एक सौ अट्ठानवे दर्ज हुआ था, ये सब babri masjid के पास मानस भवन नाम की एक संस्था के बिल्डिंग के छत पर पूरे दृश्य को वर्चुअली लाइव देख रहे थे। इनके खिलाफ जो चार्जेस हुए थे वो थे अंडर सेक्शन एक सौ तिरेपन ए, एक सौ तिरेपन बी और पाँच सौ पाँच के अंतर्गत। कोई खास एक्स्ट्रा चार्जेस इन पर और नहीं लगाए गए थे। पिक्यूलियरली एक सौ सत्तानवे को तो सीबीआई को सौंप दिया गया और लखनऊ में ट्रांसफर कर दिया गया, लेकिन जो F I R number एक सौ अट्ठानवे था वो crime branch state C I D के पास ही रखा गया। सत्ताईस अगस्त उन्नीस सौ तिरानवे को नरसिम्हा राव की सरकार, उस समय उत्तर प्रदेश में राष्ट्रपति शासन लागू था, असेंबली रद्द थी और असेंबली इलेक्शंस के चुनाव हो रहे थे, उसकी तैयारी चल रही थी। उस समय केंद्र सरकार ने ये तय किया कि लखनऊ में स्पेशल कोर्ट को एक सौ सत्तानवे के केसेस ट्रांसफर कर दिए जाएं, लेकिन जो एक सौ अट्ठानवे के केसेस थे वो रायबरेली स्थित एक स्पेशल सी बी आई कोर्ट बनाकर वहां पे ट्रांसफर कर दिए गए। तो सेम क्राइम, दो एफ आई आर, दो अलग अलग इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसीज और दो अलग अलग कोर्ट, वहीं से सारा का सारा कंफ्यूजन और कोलैबोरेशन का प्रोसेस शुरू होता है। डिले करने उस प्रोसेस को कि डेमोलिशन के लिए किसी को गिल्टी करार किया जाए। नाइनटीन नाइंटी सिक्स में आठ नेताओं के खिलाफ सप्लीमेंट्री चार्जेस लगाए गए। सितंबर नाइनटीन नाइंटी सेवन में जज ने ऑर्डर पास किया कि इन पर प्राइमा फेसी क्रिमिनल चार्जेस बनता है। कोर्ट ने आगे ये भी कहा कि एफ I R number एक सौ अट्ठानवे को भी अगर सरकार चाहे तो लखनऊ में ट्रांसफर कर सकती है, परंतु एक्यूज्ड नेताओं ने इसके खिलाफ अपील की और उसी के साथ अपील्स, गलतियां, करेक्शंस, जुडिशियल रिजेक्शंस और अल्टीमेटली जो हर कोर्ट में होता है तारीख पे तारीख, वो सिलसिला चलने लगा, वक्त गुजरने लगा। देखते ही देखते भारतीय जनता पार्टी केंद्र में पावर में आ गई। कुछ ही समय के बाद लाल कृष्ण आडवाणी देश के डेप्यूटी प्रधानमंत्री बन गए। वो तो शुरू से ही होम मिनिस्टर तो थे ही। मुरली manohar joshi और uma bharti भी केंद्रीय मंत्रालय में मिनिस्टर थे। उन्नीस सितंबर दो हज़ार तीन को रायबरेली के स्पेशल कोर्ट ने एफ I R number एक सौ अट्ठानवे में ट्रायल को ड्रॉप कर दिया। लेकिन जब अपील की गई थी सी बी आई द्वारा, क्राइम ब्रांच द्वारा, तो उन्होंने छह जुलाई दो हज़ार पाँच को हाई कोर्ट ने ट्रायल कोर्ट के फैसले को रद्द कर दिया। आडवाणी और उनके साथियों पर चार्जेस को रीफ्रेम करने का ऑर्डर दिया गया, लेकिन केस बहुत धीरे धीरे घसीटता गया। फाइनली बीस मार्च दो हज़ार बारह को सी बी आई ने सुप्रीम कोर्ट में एक अपील की। एजेंसी की मांग इस बार थी कि तमाम केसेस को मर्ज करके एक ही कोर्ट में लखनऊ में इसकी सुनवाई की जाए, सबको इकट्ठा, सारे एक्यूज को एक ही केस के अंतर्गत लाया जाए।
कहते हैं कि न्याय के पहिए धीमी रफ्तार से अवश्य घूमते हैं, लेकिन वे अटल नतीजों तक जरूर पहुंचते हैं। अप्रैल दो हज़ार सत्रह सुप्रीम कोर्ट ने सीबीआई के दो हज़ार बारह के अपील को उसको उसका जजमेंट सुनाया और कहा कि लाल कृष्ण आडवाणी और बीस अन्य नेताओं और वर्कर्स के खिलाफ केस को मर्ज करके, क्लब करके लखनऊ में सुनवाई की जा सकती है। इसके पहले की कहानी कि कोर्ट ने यह भी कहा कि डे टू डे हियरिंग और टाइम्स का एक डेडलाइन देना, इसकी बात मैं पहले ही कर चुका हूं। आजकल तो one nation one this thing का जमाना है, तो सवाल यह उठता है कि बाबरी मस्जिद के डेमोलिशन में वन इंसिडेंट वन क्राइम, अब जो है इतने सालों के बाद one incident one crime one court one charge conspiracy का तीन महीने का फाइनल डेडलाइन, चाहे वीडियो कॉन्फ्रेंस यूज करना हो वो भी करिए, सुप्रीम कोर्ट के आदेश। तो इसके बाद हमको इंडियन ज्यूरिस्प्रूडेंस सिस्टम जो है इस पर हमको सिनिकल होना चाहिए या हमको उम्मीद रखनी चाहिए। सवाल हमारे सामने ये एक अहम उभर कर आता। जजमेंट कुछ भी आए, लेकिन जस्टिस पिनाकी चंद्र घोष और रोहिंग्टन फाली नारीमान के जो शब्द थे वो अब लीगल हिस्ट्री और रिकॉर्ड में हमेशा के लिए आ गए, कभी मिटाया नहीं जा सकता। अप्रैल दो हज़ार सत्रह को इन दोनों ने अपने ऑर्डर में लिखा था, सुप्रीम कोर्ट का दायित्व होता है जस्टिस प्रदान करने का, अगर कहीं और नहीं हो पा रहा है। इन दोनों जजेस के पूरे वाक्य कुछ इस तरह से थे, मैं पढ़ के सुनाता हूं। In the present case, crimes which shake the secular fabric of the Constitution of India have allegedly been committed almost twenty-five years ago. The accused persons have not been brought to the book, largely because of the conduct of the C B I in not pursuing the prosecution of the alleged offenders in a joint trial and because of technical defects which were easily curable but which were not cured by the government, by the state government.
अगस्त इकतीस तक हमको पता चल जाएगा कि जिन लोगों ने हिंदुस्तान की सेकुलर नींव को झंझोर के रख दिया था उनको गिल्टी करार किया जाता है या नहीं। जो डेमोलिशन ऑफ babri masjid की केस में जो फैसला आएगा ये बहुत हद तक हमारे भविष्य को तय करेगा। नमस्कार।